जले इस वक्त संविधान दिवस पर प्रधान मंती नरेंदर मोदी कुछ कह रहे हैं सिदे आपको लिए चलते हुआ मजबूत कर रही है इस कारे से जुड़े सभी लोग अभिनंदन के अधिकारी है मानिया आज़ादी के लिए जीने मरने वाले लोगों ने जो सपनी देखे थे उन सपनों के प्रकाश में और हजारों साल की भारत की महान परंपरा को संजोय हुए हमारे समिधान निर्माताओं ने हमें समिधान दिया सैकड़ों वर्षों की गुलामी ने भारत को अनेक मुसिबतों में जौंग दिया था किसी यूग में सोने की चिडिया कहा जाने वाला भारत गरीबी भुखमरी बिमारी से जूज रहा था इस पुस्ट भूमी में देश को आगे बढ़ाने में समिधान हमेशा हमारी मदद करता रहा है लेकिन आज दुनिया के अन्य देशों की तुलना में देखें तो जो देश भारत के करीब करीब साथ ही आजाद हुए वो आज हमसे काफी आगे हैं यानि अभी बहुत कुछ किया जाना बाकी है हमें मिलकर लक्स तक पहुँचना है हम सभी जानते हैं हमारे सम्विधान में इंक्लूजन पर कितना जोड दिया गया है लेकिन ये भी सच्चाई रही है कि आजादी के इतने दस्वक बाद भी बड़ी संख्या में देश के लोग एक्लूजन को भोगने के लिए मजबूर रहे हैं वो करोडों लोग जिनके घरों में सौचालाई तक नहीं था वो करोडों लोग जो बिजली के अभाव में अंधरे में अपनी जिन्द की बिता रहे थे वो करोडों लोग जीवन के सबसे बड़ा संगर्ष घर के लिए थोड़ा सा पानी जोटाना था उनकी तकलीफ, उनका दर्द समझ कर, उनका जीवन आसान बनाने के लिए खुद को खपा देना, मैं सम्विधान का असली सम्मान मानता हूँ और इसलिए, आज मैं जे संतोष है, कि देश में सम्विधान की इस मूल भावना के अनुरूप, एक्स्लूजन को इंक्लूजन में बदलने का भगिरत व्यान तेजी से चल रहा है, और इसका जो सबसे बड़ा लाप क्या हुआ है, ये भी हमें समझना होगा, जिन दो करोड से अधिक गरीबों को आज अपना पका घर मिला है, जिन आठ करोड से अधिक गरीब परिवारों को उज्वला योजना के तहट मुप्त गैस कनेक्शन मिला है, जिन पचांस करोड से अधिक गरीबों को बड़े से बड़े अस्पताल में पांच लाख रुपे तक का मुप्त इलाज सुनिश्चित हुआ है, जिन करोडों गरीबों की पहली बार भीमा और पैंसन जैसी बुनियादी सुविधाएं मिली है, उन गरीबों के जीवन की बहुत बड़ी चिंता कम हुई है, योजनाएं उनके लिए बड़ा संबल बनी है, इसी कोरोना काल में पिछले कई महिनों से 80 करोड से अधिक लोगों को मुप्त अनाज सुनिश्चित किया जा रहा है, प्रदान मंत्री गरीब के लियाण अन्य योजना पर सरकार 2,60,000 करोड रुपे से अधिक खर्च करके गरीबों को मुप्त अनाज दे रही है, अभी कल ही हमने इस होजना को अगले मार्च मार्च महिने तक के लिए बढ़ा दिया है, हमारे जो डारेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं, वो कहते हैं, शिटिजन्स, मैन अन्ड विमेन, इक्वली, वो इसी भावना का ही तो प्रतिवीम है, आप सभी ये मानेंगे, कि जब देश का सामान्य मान भी, देश का घरी, विकास की मुख्य धाना से जूड़ता है, जब उसे, एक्वेलिटी और एक्वल आपर्चुनिटी मिलती है, तो उसकी दुनिया पूरी तरह बदल जाती है, जब रेड़ी, ठेले, पट्री वाले भी, बैंक रेड़ी की ववस्था से जूड़ता है, तो उसको राष्ट निर्मान में भागिदारी का एसास होता है, जब दिव्यांगों को, उनको ध्यान में रखते हुए, पब्लिक प्लेसिस, पब्लिक ट्रांस्पोर्ट और दूसरी सुविदाओं का निर्मान होता है, जब उन्हें आज हदी के सत्तर साल बाद पहली बार कॉमन साइन लेंग्वेज मिलती है, तो उनमें आत्मविश्वास जगता है, जब ट्रांस्जेंडर को कानूनी सोनक्षन मिलता है, ट्रांस्जेंडर को पद्मपुरस्कार मिलते हैं, तो उनकी भी समाज पर समिधान पर आस्था और मजबूत होती है, जब तीन तलाग जैसी कूरिती के विरूत कड़ा कानून बनता है, तो उन बहन बेटियों का समिधान पर वरोसा और ससकत होता है, जो हर तरह से नाउमीद हो चुकी थी, बहनुबाव सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, ये सम्विधान की भावना का सबसे ससक प्रगटिकरण है, सम्विधान के लिए समर्पित सरकार विकास में भेद नहीं करती, और ये हमने करके दिखाया है, आज गरीब से गरीब को भी क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर तक वही एक्सेज मिल रहा है, जो कभी साधन संपन लोगों तक सिमित था, आज लद्दाक, अन्यमान और निकबार, नौर्थ इसके विकास, इन सब इक्षेत्रों कर, देश का उतना ही फोकस है, जितना दिल्ली और मुंबई जैसे मेट्रों शहरों पर है, लेकिन इन सब के बीच, मैं एक और बात के तरफ आपको ठान दिलाऊंगा, आपने भी जरूर अन्भू किया होगा, किजे जब सरकार किसी एक वर्क के लिए, किसी एक छोटे से टुकडे के लिए, कुछ करती हैं, तो बड़ी उधारवादी कहलाती है, उसकी बड़ी प्रसोंसा होते दिलियों, उनके लिए कुछ किया, लेकिन मैं हरान हूं, कभी कभी हम देखते हैं, कोई सरकार एकाद राज्य के लिए कुछ कर ले, कुछ राज की भलाई का काम करते हैं तो भी वावाई हो जाती है लेकिन जब सरकार सब के लिए करती हैं हर नागरी के लिए करती हैं हर राज्य के लिए करती हैं तो उसे उतना महत्व नहीं दिया जाता जिसका कभी कभी दुखता जिक्र तक नहीं होता है सरकार की योजनाओं से कैसे हर वर्ग का हर राज का समान रुप से भला हो रहा है इस पर उतना ध्यान नहीं दिया जाता है पिछले साथ वर्षों में हमने बिना भेद्भाव के बिना पश्पात के विकास के हैं हर व्यक्ति हर वर्ग और देश के हर कोने तक पहुचाने का प्रयास किया है इस साल पंदर आगस को मैंने गरीब कल्यान से जुड़ी योजनाओं के सैचुरेशन की बाद कही और इसके लिए हम मिशन मोड पर जुटे भी है सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए इस मंत्र को लेकर के कार्य करने का हमारा प्रयास है आज इसने देश के तस्विर कैसे बदली है यह हमें हाल के नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे रिपोर्ट में भी दिखाई देता है इस रिपोर्ट के बहुत से तथ्या इस बात को सिद्ध करते हैं कि जब नेक नियत के साथ काम किया जाएं सही दिशा में आगे बढ़ा जाएं और सारी शक्ति जुटा कर लक्ष को प्राप्त करने का प्रयास किया जाएं तो सुखत परड़ाम अवश्च आते हैं जेंडर इक्वैलिटी की बात करें तब पुरुषों की तुलना में बेटियों के संख्या बढ़ रही हैं गर्भवती महिलाओं का अस्पदाल में डिलिवरे की जादा आउसार उप्लत्द हो रहे हैं इस विजह से माता मृत्युदर शिश्यु मृत्युदर पर कम हो रही हैं और भी बहुत सार इंडिकेटर ऐसे हैं जिस पर हम एक देश के रूप में बहुत अच्छा कर रहे हैं इन सभी इंडिकेटर्स में हर परसंटेज पॉइंट की बढ़ोतरी सिर्व एक आंकड़ा भर नहीं है ये करोड़ों भारतियों को मिल रहें उनके हक का प्रमाण है से जूड़ी परियोजनाओं समय पर पूरी हो कि किसी भी कारण से हुई अनावश्यक देरी नागरीक को उसके हक से बंचीत रखती है मैं गुजरात का रहने वाला हूँ तो मैं सरदार थरोण डेम का उदान देना चाहता हूं सरदार वल्दभाई पटेल ने मान नर्बदा पर इस तरह के डेम का सपना देखा था पंडित नहरू ने इसका सिलान्यास किया था लेकिन ये परियोजना दसकों तक अप प्रचार में फसी रही परियावन के नाम पर चले आंदोलन में फसी रही नायालाय तक इसमें निरने लेने में हिच्की चाते रहे वर्ल बैंक ने भी इसके लिए पैसे देने से मना कर दिया था लेकिन उसी नर्बदा के पानी से कच्छ में जो विकास हुआ विकास का कार्य हुआ आज हंदुस्तान के तेज गति से आगे बढ़ने बिस्ट्रिक में कच जिला है कच को इस एक प्रकार के रिगिस्तान जथा ईलागा है तेज गती से विक्सित होने वाले ख्षेत्रों उसकी जगा बन गई कभी रेगिस्तान के रूप में जाने जाने वाला कच पलायन के लिए पहचान जाने वाला कच आज एग्रो एक्सपोर्ड की वज़े से अपनी पहचान बना रहा है इससे बड़ा ग्रीन एवर्ड और क्या हमारी अनेक पीडियों के लिए उपनिवेशबाद की बेडियों में जक्ड़े हुए जीना एक मजबूरी थी भारत की अज़ादी के समय से पूरे विश्व में एक पोस कॉलोलियन कालखन की शुरुवात हुई अनेकों देश आजाद हुए आज पूरे विश्व में कोई भी ऐसा देश नहीं है जो प्रकट रूप से किसी अन्य देश के उपनिवेश के रूप में एक्जिस्ट करता है लेकिन इसका मतलब यह नही सिख्ता को ऑगोनियल मैंड्सेट समाप्त हो गया है हम देख रहे हैं कि हम आजशिकता अनेक विक्षियों को जन्म दे रही है इसका सबसे सपस्ट होदारण हमें विकास देशों की विकास यात्राओं में आ रही बाधाओं में दिखाई देता है जिन साजनों से जिन मारग विक्षित विश्व आज के मुकाम पर पहुंचा है आज वही सादन वही मार्ग विकास देशों के लिए बंद करने के लिए प्रयास किये जाते हैं पिछले दश्रकों में इसके लिए अलग-अलग प्रकार की शब्दावली का जाल रचाया जाता है लेकिन उद्देश एक ही रहा है विकासिल देशों की प्रगति को रोकना आज कल हम देखते हैं कि परियावरन के विशे को भी इसी काम के लिए हाईजेक करने का प्रयास हो रहा है कुछ सब्ता पहले हमने कोप प्लेटिसिक्स समीट में इसका जीवंत उद्धान देखा है भारत की तुलना में ग्यारा गुना अधिक एप्सोल्यूट क्युमिलेटिव एमिशन किया है इसमें भी पर केपिटा बेसिस को अधार बनाए तो अमेरिका और यूरोपिय संग ने भारत की तुलना में 20 गुना अधिक उत्सरजन किया है फिर भी आज और हमें गर्व है भारत जिसकी सभेतार संस्कृति में ही प्रकृति के साथ जीने की प्रवृति है जहां पत्थरों में पैडों में प्रकृति के कंड कंड में जहां पवधे में भी परमात्मा देखा जाता है उसका स्वरूप देखा जाता है जहां धर्ति को मा के रुप में पूजा जाता है उस भारत को परियावरन समरक्षण के उपदेश सुनाए जाते हैं और हमारे लिए यह मुल्य सिर्फ किताबी नहीं है किताबी बाते नहीं है आज भारत में लायन टाइगर डॉल्फिन आदी की संख्या और अनेक प्रकार की बायोडेवर्सि भारत में डिग्रेडेल लेंड का सुधार हो रहा है गाड़ियों के इंद्रम के मानकों को हमने छेष्चा से बढ़ाया है हर प्रकार के दिन्यूबल एनरजी उस खेत्र में हम विश्व के अग्रणी देशों में हैं और पैरी समझोते के लक्षों को समय से पहले प्राप्त करने की और अग्रसरगर कोई है तो एक मात्र हिंदुस्तान है जी ट्वेंटी देशों के समुवों में अच्छे से अच्छा काम करने वाला कोई देश है दुनिया ने माना है को हिंदुस्तान है और फिर भी ऐसे भारत पर परियावरण के नाम पर बहाति भाति के दबाव जाते हैं यह सब उपनिवेश्वाद मांसिक्ता का ही परणाम है लेकिन दुर्भाग यह है कि हमारे देश में भी ऐसी ही मांसिक्ता के चलते अपने ही देश के विकास में रोड़े अठकाए जाते हैं कभी फ्रीडम आप एक्षपरसन के नाम पर तो कभी किसी और चीज का सहा पारा लेकर हमारे देश की परिस्थितिया है हमारे युवाओं के आकांशाय है कि सपनों को बीना जाने समझें बहुत सी वाग दूसरे देशों के बेंचमार्क पर भारत को तोलने का प्रयास होता है और इसकी आड़ में विकास के रास्ते बंद करे की कोशिच होती है इसक नुक्सान यह जो करते हैं ऐसे लोगों को भुगतना नहीं पढ़ता है इसका नुक्सान भुगतना पढ़ता है उस मा को जिसका बच्चा बिजली प्लांट सापी नहोंने के कारण पढ़न नहीं पाता इसका नुक्सान भुगतना पढ़ता है उस पीता को जो रुके हुए ये सड़क प्रोजेक के कारण अपने संतान को समय पर अस्पताल नहीं पहुंचा पाता है इसका नुकसान भुगतना पड़ता है उस मद्यम बर्गे परिवार को जिसके लिए आधुनिक जीवन की सुविधाय परियावरन के नाम पर उसके आमद निशी से बहार पहुंचा द देश में विकास के लिए प्रयास कर रहे देश में करोड़ों आशाएं तूड़ती हैं आकाशाएं दम तोड़ती हैं आज हजी के अंदोलन में जो संकल्प शक्ति पाता हुई उसे और अधिक मजबूत करने में ये कॉलोनियल मैंसेट बहुत बड़ी बाता है हमें इसे द सबसे बड़ा प्रेनाश्रोत हमारा संविधान ही है मानिया सरकार और न्याइपालिका दोनों का ही जन्म संविधान की कोक से हुआ है इसलिए दोनों ही जुड़वा संताने हैं संविधान की वज़े से ही ये दोनों अस्तित्वर में आये हैं इसलिए व्यापक दर्शिकोंड से देखे तो अलग-अलग होने के बाद भी दोनों एक दुसरे के पूरक है हमारे यहां शास्त्रों में भी कहा गया है एक्यम बलं सामंजस्या एक्यम बलं समाजस्या एक्यम बलं समाजस्या तत अभावेस दुर्वलह तस्मात एक्यम प्रसंसंती द्रण्हम राष्ट हितैशनी यहां प्रसंद्द समाजस्ट बलं समाजस्ट बलं समाजस्वल के लिए उनकता है